तो भाईयो कल जो गाइडलाइन जारी हुई है जो निशंक जी ने अपने ट्विटर हैंडल पर डाली है जो सर्कुलेट हो गया थोड़ी कम से कम आदे गंटे में सभी के पास उसी के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा लेट हुआ हूँ वीडियो के लिए क्योंकि कहीं जग जो पीडियेफ था सर्कुलेट हुआ है जो इमेज दी सर्कुलेट हुए नो बज़ी के चोतिस मिनट पर जो निशंक जी है उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर डाला है सबसे पहले तो मैं यह आपको बता दू कल जो हमने बताया था तो इसमें लिख रहा है कि आर सी को को वो रिपोर्ट सब्मिट कर देगी कुछ दिन के बाद मतलब कुछ दिन के बाद पता चलेगा कि गाइडलाइन के में क्या हुआ क्या नहीं हुआ जैसे कि हम 2-3 दिन से इंतजार कर रहे थे उसी के बेस पे मैंने यह बनाया था सबसे पहले तो मैंने वेट किया क्योंकि जा प्रिंट जैसी कोई वेबसाइट हमने कभी सुनी नहीं है कल पहले बार सुनी और मैंने उस वीडियो में भी बताया था कि एक CCS उनिवर्सिटी को या किसी भी सरकार को CCS को ही एक ऐसी चीज डालने एक ऐसी मतलब स्पेस देना चाहिए जहां पर बताते रहें कि यह इतनी सुद्ध हिंदी में बात करते हैं जब इस्टूडेंट से बात करते हैं उन्हें समझी में आता है कि हाँ जो देखते हैं वो रूरल एडिया से हैं ज्यादातर गरामीन एरिया से हैं फिर वो इंगलिष में कैसे नोटिस डाल देते हैं चलो ठीक है वो तो आप मुझे बोल भए थे इसलिए मैंने चीए टोपिको भी उठा लिया तो बात करते हैं फिर इससे आगे यह मैंने वीडियो डाल दी थी उसके बाद मेरे पास कोमेंट आने स्टार्ट हुआ लगभगा अदे गंट मेरे पास कोमेंट आने लगे कि भाया ये देखो नोटिस आया है और वो आया है मैंने तभी नोटिस देखा एनलाइज किया तो थोड़ा से इन चीज़ों में टाइम लगता है तो ये रहा रमेश पोक्रियाल निसंग कि ये स्क्रिन सोट 6 जुलाई 9 बज के कॉमेंट में जरूर पूछ होगे तो ये सबसे पहले मैं क्लियर कर दूँ इसी से जुड़ा हुआ ये कॉमेंट है और सबसे पहले चीज़ तो ओफिसियल है ये फेक नहीं है इंटर्मीडियेट सेमेश्टर स्टुडेंट्स विल बी इवैलुएटिट इंटर्नेट इंटर्नेट इंटर्नल एसस्मेंट इस पर अर्लियर स्टुड़ाइडलाइन्स तो इंटर्मीडियेट जो समेश्टर स्टुडेंट्स है वो विल बी इवैलुएटिड जो उन्हें मतलब उल्ल्यांकन कर दिया जाएगा इंटर्नल एसेस्मेंट जो इंटर्नल के एसेस्मेंट समांक alright मतलब intermediate को बोल सकते हूँ आप एक final year को छोड़के वो जो बच्चे है final year को हटाने के बाद उन्हें जो है pass कर दिया जायगा त्विक है उसके लिए एक जल्दी ही guideline जारी कर दी जाएगी ठीक है इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि जारी कर दी गई है गाइडलाइन लेकिन जारी की जाएगी एक और गाइडलाइन आएगी मैं आपको बता रहा हूँ क्यों आएगी वो भी सब कुछ क्लियर करूँगा दूसरी चीज उन्होंने बोले तो जो पहले टर्मिनल सेमेश्टर बोलते हैं जो बिलकुल किनारे पे सेमेश्टर होते हैं अगर आपके दस सेमेश्टर है तो दसवा सेमेश्टर तीन साल की पढ़ाई है तो तीसरा साल और छे साल के सेमेश्टर होते हैं या फिर फाइनल समिस्टर जो हैं उनके जो एक्जाम होने थे वो जुलाई में होने थे जिन्हें अब कंड़क्ट कराने के लिए बोल दिया गया कि सितंबर के एंड तक आप कंड़क्ट करा दीजिए उन्हें मतलब यह होता है Member of Health and Family Welfare इंडिया यह चीज हो गई आपके इन्होंने नोटिस लिख दिया यह नोटिस यह है अगर आप यहाँ पर पढ़ोगे यह सेम वही चीज इसमें बोल रखी है जैसे देख सकते हैं आप सबसे उपर the terminal semester final year's examination be conducted by the university's institution by the end of semester और वो offline होंगे online होंगे कैसे होंगे वो सब कुछ depend करा दिया कि आप college वाले खुद देख लेंगे उसे यह फिर वहाँ की स्थिति को देखते हुआ आंकलन किया जा सकता है इसमें यही चीज लिख रखी है अभी यह जो है चलो इसके बारे में मैं थो आपको होगे तो link देदूंगा लेकिन मैं थोड़ा सा उसको आपको पढ़के बता रहा हूं तो इसमें लिखा हुआ है कि देश में coronavirus के परसार को रोकने के लिए भारत द्वारा देश वयापी तालाबंदी लागू करने के बाद सभी school college और विश्विद्दालों को बंद क ज़्यादा हो गया है परिक्षाओ के नहीं होने से विश्विद्दालों के सेमिस्टर परिक्षाओ का समय खराब होने और आधिया दूरी तयारी के साथ परिक्षा देने को विवर्ष होना पड़ेगा कहीं college के सत्र को नियमित करने के लिए अतरिक्त संसाधन लगाने सितंबर तक करा सकेंगे गरहम अंतरालिक अनुमति के बाद UGC ने सोंबार को 6 जुलाई देर रात विश्विद्दाले और college को परिक्षाओ को लेकर संसोधित गाइडलाइन जारी करी है यह जो मैं पढ़ रहा हूं यह अभी तक की अपडेट है अभी तक जब मैं वीडिय या फिर अंतिम सेमेश्टर बाकी सब प्रमोट हो जाओगे ठीक है तो अगली इसमें है है हेडलाइन की परिक्षाओं ओनलाइन और ओफलाइन किसी भी माध्यम से कराई जा सकेंगी UGC ने इसके साथ ही विश्विद्दाले college को यह भी छूट दे दी है वह इन परिक्षाओं को देखते हुए 30 सितंबर तक कभी भी एक्षाम करा सकते हैं हालां कि UGC को इसकी जानकारी दे नहीं होगी अब जो लास्ट है UGC ने इससे पहले 29 अप्रेल को जारी guideline में सभी विश्विद्दाले और college में 1-15 जुलाई के बीच अंतिम वर्स की परिक्षाओं कराने से हाथ खड़े कर दिये थे तो यह अपडेट थी और एक लास्ट लाइन इसमें है मानव संसाधन विकास मंत्राले ने UGC से परिक्षाओं को लेकर जारी guideline की नए सिरे से समिक्षा के निर्देश दिये थे तो यह थी guideline आपकी जनसत्ता ने जो दी है इ मतलब अभियान चला रहे हैं वो कि हैंने पास कर दिया जाए NSUI के साथ उन्हें मतलब अटेच कर करके अपने कॉमेंट कर रहे हैं कि इतना मतलब नहीं करना चाहिए जो पढ़ाई हो आपकी ऐसे उस पे मतलब जाची नहीं जानी चाहिए कि आपकी परिक्षा की बेस पे सब कुछ लिख रहे हैं मैंने भी अपने ट्विटर पे लिखाया जाके चेक कर सकते हैं उसे रीटूइट कर सकते हैं जिससे आगे तक बात पहुँचे उसके बाद ये जो हो गई गाइडलाइन उसके बाद मैंने अमरुजाला और देनिक जागरन की मैं हर बार खबर को मिक्स क करके बताता हूं आपको जिसमें अच्छी होती है या जिसमें सही होती है कुछ बच्चों ने मेरे पास हिंदूस्तान की कटिंग भेजी थी जो कि मुझे सही है दिख नहीं रही ती इसलिए मैंने découvrir कर आ कि लाइन है इसमें दोगज की दूरी मास्क तथा आरोग्य से तू एप जैसे प्रावदान सामील है किसमें जब आप एक्जाम पेपर देने जाओगे अभी पढ़ते हैं दैनिक जागरेन की खबर जिसमें सब मतलब परिक्षाएं सब जो नियू जम वो मिक्स हो जाएंगी व जहां पर आपका कॉलेज हैं वहां पर जो डीन है या फिर उनिवर्सिटी से बात करके वहां पर निरीने लेने की उन्हें छूट है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए फिलहाल भी गरह मंत्राले ने भी अनुमती नई सेक्षिनिक सत्र और प्रवेश को लेकर अल कि परिक्षाओ को लेकर संसो दिद गायड लॉयन जारी की है जिसमें युलाईं में परिक्षाओ को कराने जैसी अनिवारय तो ख़तम कर दिया है साथी अंतिम वर्सिटी परिक्षाओ को अनिवारय बताते हुए बस अंतिम वर्सिटी अगर आप उससे अलग हो BF верौ परमो हुए 30 सितंबर तक कभी भी करा सकते हैं हाला कि यूजी सी को इसकी जानकारी देनी होगी मतलब जब भी परिक्षाइं कराएं तो यूजी सी को इसके बारे में बताना पड़ेगा कि हम इतने तारीक को करा रहे हैं यूजी सीन इससे पहले 29 अपरेल को जारी गाइडलाइन में सभी विश्वी डालोर कोलिजों में 1-15 जुलाइ तक के बीच अंतिम वर्ष की परिक्षाइं कराने को कहा था यह वो गाइडलाइन है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि यह गाइडलाइन टोटल अधूरी गाइडलाइन है मैं उसकी वीडियो भी बना रख यह 22 मिनट के शाध वीडियो है तो वो जोब हमने guideline पड़ी ती, तो वो मतलब बिना sir bear की guideline थी, वो मैंने अपको पढ़के बताया था, analyze करी थी उसे, मैंने अपको logically बताया था कि वो कहां-कहां पर उन में कमिया है, क्या-क्या उस guideline में कमिया है, वो भी ऐसे ही बना दी थी, ये नोटिस और भी ना सोचे समझे पताने कैसे डाल दिया जबकि पहले और दूसरे वर्ष की परिक्षाय कराने के लिए 15 से 30 जुलाई तक का समय किया गया था इस बीच कोरोना के तेजी से बड़ते संकरमन को देखते हुए कहीं राज्य और विश्विदालों ने महझूदा परिस्टिति में परिक्षा कराने के हाथ खड़ी कर दिये थे इसके बाद मारव संसाद रिविकासमंत्राल ने ने यूजी सी से परिक्षाओं को लेकर जारी गाइडलाईन की नए सीरे से समिक्सा करने के निर्देश दिये थे मतलब जहां पे गारिजन वगेरा जा रहे हैं या उनिवर्सिटी में वहाँ पे धरने पे लोग बैठे हैं तब जाके ये मतलब ये गाइडलाइन निकालने की परिक्षा होगी मतलब इवैलुएट करने के और भी तरीके हो सकते हैं और अगर सोचें तो मतलब ये खुद से ही इनों ने दिया है मेरे समझ में नहीं आ रहा है ये खुद से वहाँ पे देखे आए हैं जब कमिटी हुए है कि हाँ फाइनल एर के पेपर करा ले UGC ने इसके बाद हरियाना केंद्री विशुविद दैले के कुलपती किया गुवाई में एक उच्छी सतर्य कमिटी गठित की थी जिसकी रिपोर्ट के बाद UGC बोर्ड ने यह फैसला लिया है UGC ने सभी विशुविद दैले को निर्देश दिया है कि यदि इसके बाद भी कोई शातर अंतिम वर्ष के परिक्षाओं नहीं दे पाता है तो उचीतर कारण पाए जाने के बाद उसे फिर से परिक्षाओं में बैठने का मोका दे दिया जाएगा सेंसोदित गाइडलाइन में UGC का सबसे ज़्यादा जोर अंतिम वर्ष के परिक्षाओं को लेकर है जबकि पहले और दूसरे वर्ष के लिए UGC ने पहले ही विशुविद दैलेप से आंतरिक मुल्यांकन के आधार पर पर्रमोट करने के निर्देश दिये है निर्देश दे दिये कि आंतरिक मतलब इंटर्नल जो आपके वल्यवेशन है इंटर्नल बेसिस पर पास कर दिये जाएं उसमें भी रेगुलर को पास कर सकते हैं इंटर्नल के बेस पर और अगर कोई बनमाल दो पेपर किसी के हुए हो उनमें थोड़ी दिक्कत है प्राइबेट वालों के इंटर्नल एक्जाम होते नहीं उनको दिक्कत है उन मतलब किसी का कुछ भी दिया नहीं गया है मतलब जिस तरीके की हम गाइडलाइन्स की उम्मीद कर रहे थे वो तो बिलकुल भी नहीं है दैनिक जागरन हुआ ये थोड़ा सा और इसमें बताया अंतिम वर्ष की परीख्षा दी जाने अनिवारी कोवीड मे परिख्राओं को रहात नहीं मिलने वाली है ऐसमें बताया गया है कि घ्रहम अंतरा लें केंडरी ये उच्छ शिक्षा सचीव को पतर लिखकर विश्विद्यालियों को परिख्षा कराने के अनुमति दी है विश्विद्यालियों को केंद्रिय सवास्त और परिवार मंत्राले से जारी मानकों का परिख्षा के दोरान पारलन करना होगा उधर CCSU सहीत परदेश के लोग आप लापरवाई बरत रहे हैं नतीजतन कोरोना के मरीज़त लगातार बढ़ते जा रहे हैं मतलब यह सब इंडिया में चल रहा है उसके बाद ऐसी गाइडलाइन जारी कर दी है बता रहे हैं सितंबर के एंड तक पेपर करा दिये जाए आप मुझे यह बताओ कि किसी क लेट तक पढ़ाई वगयरा जो है मतलब दिमाग में होल्ड करके रखते हैं कितने परसेंट लोग होगे 10 परसेंट लोग होगे बाकी का 90 परसेंट का क्या होगा पढ़ाई से इतना जो गैप हो गया किसी के पास अभी किताब नहीं है वो किताब कैसे लेके आए जो आपने क्या बोलते हैं अपनी तो मतलब जोब वगयरा कर रहे हैं जो मतलब लास्ट में आके मेहनत करते हैं कि नंबर उनके सही आ जाएं उनका कैफिर कैसे हुगा क्या आपने मार्केट खुलवा दिया है क्या बुक्स अवेलेबल हैं आपकी ब्रिज लाइबरेरी है एक उनलाइन nccs university.c.no उस पर भी पूरी बुक नहीं है अगर मैं BA की कोई ढूंडू मुझे उस पर 90% बुक नहीं मिलने की उसके बाद आप यह नोटिस निकाल रहे हैं तुने confidence से मेरे समझ में नहीं आ रहा है एक लास्ट चीज है यह और पढ़के मैं आपको बता दू उनिवर्सिटी Grant Commission जो UGC है ने graduation, post graduation के final year की परिक्षाय रद ने कराने का फैंसला लिया है आयोग ने माना है कि result जारी करने के लिए online अथ्वा offline किसी भी संभव तरीके से परिक्षाय आयुजित की जानी चाहिए केंद्री ग्रहमन मंतराले ने 6 जुलाई को higher education secretary को पत्र लिखकर college या university की final year की परिक्षाय आयुजित करने के लिए हरिजंडी दे दी है पत्र में कहा गया है कि college के result तयार करने के लिए आयुजित परिक्षाय आयुजित करना जरूरी है करना जरूरी है ठीक है अभी ये मतलब एक चीज यह हो सकती है कि अभी तक जो बोल रहे थे मैंने बोला था कि जो professor अनके तनेजा जी है उन्होंने ये बोला है किसी भी news पर तो उसपे number नहीं आएंगे लिखे हुए उसपे आएगा लिखा हुआ कि आप promote कर दिये गए हैं promoted आएगा लिखा हुआ तो number कब आएंगे जब आप जो first year वाले हैं वो second year में आज आएंगे second year के paper देके उनके मालो 55% number आ गए तो first year में भी 55% देके उनका result डिक्लेर कर दिया जाएगा दिक्कत वहाँ पर आती है जब किसी की back लगती है तो वो कैसे वहाँ पर करेगा कौन कैसे कैसे back के form भरेगा और किसी कोई website हो जाता है किसी की तवियत खराब हो जाती है वहाँ पर वो क्या करेगा तो यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत आती है इसी को देखते हुए आप माल लो third year में हो इसी को देखते हो अगर इस line को आगे बढ़ा है तो आप third year में हो final year में हो, final semester में हो आपके पर आगया लिखा हो अप promoted तो अभी कौन से आप paper दोगे जिसके बेस पर आपको मतलब करा जाएगा आप माल लो भी यही कर रहे हो आप मतलब पापा मम्मी का बहुत नहीं है कि आपको कराएं आप वाय में कराएं लड़की हो आप, ठीक, जाद अतर cases में होता है तो उनका फिर evaluation कैसे होगा, तो यह मेरे दिमाग में एक बात थी जो मैं आपके साथ share करे है, अगला जो point है वो हम पढ़ते हैं विश्विद्धालय अनुदान, आयोग UGC दुवारा विश्विद्धालय महाविद्धालय डीमड विश्विद्धालय कोलिजो और अन्य उच्च शिक्षा संस्थानों में विभिन पाठ्थे करमों की अंतिम वर्ष या सेमेश्टर की परिक्षाव के लिए नए निर्देशा निर्देश गाइडलाइन्स 2020 जारी किये गए हैं, जिसके ताथ युनिवर्सिटी और को फाइनल येर के एक्जाम आयोजित कराना अनिवारिया कर दिया गया है हाला कि UGC की गाइडलाइन आने से पहले ही कई उनिवर्सिटी दिए अपने इस तर पर एक्जाम को लेकर फैसला ले लिया था, वहीं कई उनिवर्सिटीज और व कोलेज़ फाइनल येर को और सेमेश्टर एक्जाम के लिए UGC की guideline का इंतिजार करते हैं अगर UGC की अभी वेबसाइट खोलोगे तो शायद नहीं खुलेगी वो ठीक है UGC की guidelines नहीं खुलेगी UGC की website नहीं खुलेगी CCS University की official website पर भी कोई notice नहीं है अभी लेकिन ये official है क्योंकि निशंक जी ने बोला है कि हाँ ये ऐसे होना है तो ये official है अगर आप बोलोगे कि ये notice change हो सकता है तो मैं कहूंगा बिल्कुल हो सकता है ये भी change ठीक है क्योंकि सितंबर में घुसके हमने किसी नहीं नहीं देखा कि सितंबर में क्या होने वाला है और सितंबर तक वेट करेंगे तो फिर admission कब होगा मेरी समझ में ऐसा नहीं आ रहा है मैं पता नहीं कि इन्होंने कि इतना number time और कैसे कैसे notice निकाल दिया कुछ और आ सकता था ये बहतर आ सकता था इससे notice लेकिन चलो सही है मतलब मैंने आपको पहले भी एक बताया था कि 55-60% सभी को number दे दिये जाए और अगर कोई चाहता है कि हाँ मुझे में talent है तो उससे examination form भरा लिया जाए जो कि आप पहले भरा चुके हो ठीक है तो उनको दोबारा से मोका दे दिये जाए कि आप पेपर आप दे सकते हो आजाओ आप पेपर दे दो अभी भी अगर पेपर दे हैं ऐसे बच्चों का जादा बच्चे नहीं निकलेंगे ऐसे ठीक हजार में से जादा से जादा पांच बच्चे ऐसे निकलेंगे जो बोलेंगे हाँ में पेपर देना है तो एक college में 5 बच्चे ले लो यार आप करके sanitize वगएरा करके आप उनकी परिक्षा ले लो जल्दी से result भी declare हो जाएगा बागी किसी को आपत्ती नहीं है कम से कम 1000 में से 10 या 12 बच्ची ऐसे होंगे जिने आपत्ती है और बागी कि बच्ची ऐसे होंगे जिने कोई आपत्ती नहीं है 55-60% के बीच में नमबर में ठीक है और जो guideline जारी हुई है मुझे अगर आप बता सको तो इतना बता दो जिसने guideline जारी करिए इसमें back वालों का कहा है इसमें x वालों का कहां कुछ लिख रखा है आप मतलब कैसी guideline जारी कर रहे हो मेरी समझ में ऐसे नहीं आ रहा हमने सोचा था 20-25 पेज की guideline होगी जिसमें लिखा होगा कि BA का ऐसा होगा एक्स वालों का ऐसा होगा जिनोंने दो paper दे दिये हैं उन्हें जारी होती वह बहुत तरीके से जारी होनी चाहिए थी बस यह ऐसे ही जैसे कुट्टे को जूटा डाल देते हैं वह चीज यार सही से समझ में नहीं आई और पहले तो यह एक चीजी ने सुधारनी चीए आप guideline जारी कर रहे हो हम सुबह को अमरुजाला दैनिक जागरन का व ना UGC पर डे रहे हैं देख कहां से रहे हैं देखे कहां पर बच्चे मतलब कोई चीज तरीके से चलनी चीए वो तरीके से चल ही नहीं रही पता नहीं क्या हो रहा है तो जितने बच्चे हैं उन्हें मैं अभी तक की अगर अपडेट की summary बता दू तो वो यह है कि अगर आ अगर आप हो तो promote नहीं हुए हो और अगर आप first year, second year मतलब final year को छोड़ के हो तो आप promote हो चुके हो इनकी updates की according अगर मैं आपको बता हूँ तो आप promote कर दिये गए हो और एक guideline या फिर एक notice जो detailed notice होगा वो आना बागी है उसमें wait कर लो अभी उसमें थोड़ी chances हैं कि आपको और या आयत दी जाए या फिर आप ये मानों कि जब ये notice आया है रात आज सुबह को देखोगे या फिर शाम तक आप news देखोगे या फिर कल देख लेना news धरना परदर्सन हो रहा है CCS University के सामने और Twitter handle पर जहाँ पर निशंक जी ने ये चीज लिखी हैं तीन जो notice लिखे है मैं उसके नीचे ही बच्चों ने लिख रखा कि मैं suicide कर लूँगा और ये बहुत सारी चीज़े लिखी हुई हैं उनमें से एक comment ऐसा है जो मुझे अच्छा लगा मैंने copy करके अपने Twitter handle पर उसे paste किया आप वो पढ़ लेना हिंदी में notice है और बाकी एक notice मैंने लिखा है वह उस notice में तो वो भी देख लेना अगर आप Twitter चलाते हो से retweet कर लेना जिससे शासन तक आब आज पहुँचे तो चलो देखते हैं बाकी तो ये फैसला final नहीं है मैं बता दूँ आपको ये फैसला final नहीं है CCS University कहीं हमेशा से करती है कि आज लास्ट डेट examination form बरने के और लास् medical वालों की इतनी ही चिंता उन्हें है तो medical वालों के लिए बाद में भी कुछ हो सकता है अब B8 वालों के लिए क्या करते हैं B8 वालों के लिए master में या फिर बच्चे में इतनी काबिलियत है या नहीं उसके लिए क्या करते हैं वो किसी class में भेजते हैं बच्चों को तो ऐ मतलब एक्जाम का जो तरीका है वो थोड़ा सा सही नहीं लगा क्योंकि पहले से काफी गैप हो चुका है तो चलो देखते हैं फिर क्या और नोटिस निकलता है जो कोई नोटिस निकलेगा मैं आपको बताऊंगा और ऐसा नहीं है कि मैं लेट हो रहा हूं तो इसका मतलब मैं मैं और जानकार यहां इकठा कर रहा हूं ठीक है तो बस इतनी अपडेट अब तक थी तो अभी बैक वालो का निरेने बाकी है आना एक्स वालो का निरेने बाकी है आना और जो नोटिस है देखो एक चीज मैं और आपको बताऊं यह तो सब चीजे थी जो मैंने आपके है जो जो निशंक जी है उन्होंने बताई है वही सब चीज उन्होंने बताई है ठीक है तो चलो सही है बाकी और गाइडलाइन होगी और अभी देखो फिलाल किसी को नहीं पता सितंबर तक क्या होने वाला है इतना है कि अगस तक बोलाई 15 अगस तक जो है वैक्सीन ढूंड लेकिन वो भी स्योर नहीं है कोई कि वैक्सीन ढूंड ली जाएगी है क्या होगा तो चलो ठेकते हैं फिर कोई अगर अगर अपडेट आती है कोई नोटिस आता है तो मैं आपको बताता हूँ इस बारे में आपकी क्या राय है आपको क्या लगता है सबसे पहले चीज़ ट् अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर करूंगा अगर आपको कुछ लिखना ऐसा ठीक है तो आप इस परिक्षा से क्या समझते हो आपको क्या राय है आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए तो आप मुझे लिख सकते हो बता सकते हो ट्विटर पर फोलो करें इंस्टाग्राम प क्या हुआ है ठीक है ना तो चलो बाकी बात करते हैं फिर और जो नोटिस अगर अलग से को नोटिस आए तो मैं आपको बताऊंगा और डिटेल्ड नोटिस अभी आना बाकी है और उन्होंने बोला है कि जो स्वासन है वो अपने इसाब से अपनी महां की स्थिति देखते है पर फैसला ले सकता है मैंने आपको पढ़के बता ही दिया तो चलो देखते हैं फिर क्या होता है क्या नहीं और नोटिस एक जरूर आएगा इतना मुझे विश्वास है क्योंकि मैं काफी टाइम से जानता हूं CCS उन्वर्सिटी को और चलो देखते हैं फिर आपकी क्या रा लाइन में भी डाल दूंगा ठीक है तो चलो सही है और बाकी जब मैं लाइव आउंगा मैं साथ परसो कर लिया परसो लाइव आउंगा और जो भी लाइव आउंगा मैं कम्यूनिटी टैब मेरा चेक करते रहें और आपको क्या लगता है इस नोटिस से आप कितने संतुष् तो मुझे कमेंट में बताएं ठीक है